हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Quick Knowledge में। General science वीडियो सीरीज का यह नौवां वीडियो है। इसमें हम Animal kingdom classification यानी जन्तु जगत वर्गीकरण को देखेंगे। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम पुराने सभी वीडियो को रिकॉल कर लेते हैं। जैसा कि हमने General science वीडियो सीरीज का पहला वीडियो सेल से स्टार्ट किया था और शुरू के तीन वीडियो में हमने सेल को अच्छे से देखा। उसके बाद के तीन वीडियो में हमने टिश्यू यानी ऊतक के बारे में पढ़ा। फिर हमने टैक्सोनॉमी यानी वर्गीकरण को स्टार्ट किया था। इन सारे वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही आप आई बटन में क्लिक करके General science के प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। तो डिस्कस करते हैं टैक्सोनॉमी में हमने क्या पढ़ा था। टैक्सोनॉमी में हमने फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन जो कि आर एच विटेकर द्वारा दिया गया था उसके बारे में डिटेल से देखा था, जिसमें हमने मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंगी यानी कवक, प्लांटी यानी पादप, एनिमेलिया यानी जंतु के बारे में डिटेल से देखा था। उसके बाद के वीडियो में हमने प्लांट किंगडम को क्लासीफाई किया था, जिसमें हमने प्लांट किंगडम को थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में क्लासीफाई किया था। आज के वीडियो में हम Animal किंगडम यानी जन्तु जगत को वर्गीकरण करेंगे, जिसमें हम Animal किंगडम को Porifera, Coelenterata, Platyhelminthes, Nematoda, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Protochordata, Vertebrata में डिवाइड करेंगे। ये सारे वर्ड आपको सुनने में काफ़ी टफ लग रहे होंगे, पर हम इस वीडियो में इन सारे के बारे में काफ़ी डिटेल से और अच्छे से समझेंगे। आप इसको आसानी से समझ पाएंगे, इसके लिए आपको वीडियो को अंत तक देखना है। इससे एग्जाम में अक्सर प्रश्न पूछे जाते हैं, इसलिए वीडियो को अंत तक देखें। एक बात आपको ध्यान में रखना है कि प्लांट का जो क्लासिफिकेशन किए थैलोफाइटा से लेके एंजियोस्पर्म तक, इसको डिवीजन कहा जाता है। जैसे एक प्लांट हो गया किंगडम और उसके बाद का जो क्लासिफिकेशन होता है उसको डिवीजन बोला जाता है। पर एनिमल हो गया किंगडम और उसके बाद का जो क्लासिफिकेशन है इसको फाइलम बोला जाता है। ये बात आपको ध्यान में रखना है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम Porifera के बारे में देखते हैं। इनकी शारीरिक संरचना अत्यंत सरल होती है, यानी काफ़ी सिंपल होती है। इनके पूरे बॉडी में अनेक होल्स यानी छिद्र पाए जाते हैं, जो कि नाल प्रणाली यानी कैनल सिस्टम से अटैच होते हैं, जिससे कि O2, water और फूड का संचरण होता है यानी सर्कुलेशन होता है।
ये नॉन मोटाइल यानी अचल जीव है, यानी कि एक जगह स्थिर होते हैं या किसी सोलिड सपोर्ट से चिपके होते हैं यानी अटैच होते हैं। यह खारे जल में पाए जाते हैं और इनका आउटसाइड लेयर हार्ड कवर्ड होता है। कॉमनली इन्हें स्पॉन्ज नाम से जाना जाता है। ये आपको ध्यान में रखना है कि Porifera को आमतौर पर स्पॉन्ज भी कहा जाता है। इसके एग्जाम्पल होंगे साइकोन, यूप्लेक्टेला, स्पॉन्जिला ईटीसी। आपको यहाँ पे ध्यान रखना है स्पॉन्ज का प्रयोग ध्वनि अवशोषण यानी साउंड एब्जॉर्बर के लिए होता है। अगला है Coelenterata. ये जलीय जंतु है यानी कि वाटर में रहने वाले जीव हैं। इनके बॉडी में कैविटी पाया जाता है। कैविटी क्या होता है हमने पिछले वीडियो में ये सब डिस्कस किया हुआ है। ये टू लेयर ऑफ सेल में डिवाइड होते हैं। पहला जो आउटसाइड लेयर में होता है और दूसरा उसके इनर लाइनिंग में होता है। इनके कुछ जीव समूह में रहते हैं जैसे कि कोरल, और कुछ एकाकी में होते हैं जैसे कि स्पान यानी हाइड्रा। जैसे कि आप फिगर स्क्रीन में देख पा रहे हैं, जेलीफिश, सी एनिमोन जिसे कि समुद्री एनिमोन बोलेंगे, हाइड्रा ईटीसी। आगे देखते हैं Platyhelminthes के बारे में। इनका बॉडी बायलेटरली सिमेट्रिकल होता है। बायलेटरली सिमेट्रिकल क्या होता है? अगर हम किसी चीज़ को लेटरली बीच से काटेंगे तो वह दो समान भागों में बंट जाएगा। यह ट्राइप्लोब्लास्टिक यानी त्रिकोरक होते हैं, यानी कि इनका टिश्यू का डिफ्रेंशिएट तीन कोशिकीय स्तर में हुआ है, यानी कि थ्री लेयर ऑफ सेल में होता है। इससे पहले हमने Coelenterata में देखा था टू लेयर ऑफ सेल में होता था। इनका शरीर चपटा होता है और इनमें एक्सक्रीशन यानी उत्सर्जन फ्लेम सेल द्वारा होता है। इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे planaria, liver fluke, tapeworm ETC. आगे देखते हैं एक्स हेलमिन्थीज। इनको Nematoda भी बोला जाता है। इनका बॉडी भी बायलेटरली सिमेट्रिकल होता है, ट्रिपोब्लास्टिक होता है, जैसा कि हमने Platyhelminthes में देखा था। पर हमने Platyhelminthes में देखा था कि उनका शरीर चपटा होता है, जबकि एक्स हेलमिन्थीज के जीव का शरीर सिलेंड्रिकल यानी बेलनकार होता है। ये भी परजीवी यानी पारासाइटिक होते हैं। पारासाइटिक का अर्थ होता है वैसे जीव जो जिस दूसरे जीव में होते हैं उसी के फूड अथवा न्यूट्रिएंट्स को लेकर खुद को डेवलप करते हैं। यह दूसरे जंतुओं में रोग उत्पन्न करते हैं। इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे एस्केरिस, वुचेरेरिया। आपको ध्यान में रखना है वुचेरेरिया के द्वारा फाइलेरिया रोग होता है।
अगला है Annelida. इनका बॉडी भी बायलेटरली सिमेट्रिकल होता है, ट्रिपोब्लास्टिक होता है। इनके बॉडी में कैविटी होता है जिसमें कि ऑर्गन पाए जाते हैं। इनके एग्जाम्पल हो जाएंगे नेरिस, अर्थवॉर्म जिसे केचुआ कहा जाता है, लीच जिसे जोंक कहा जाता है। आपको ध्यान में रखना है अर्थवॉर्म यानी केचुआ का फोर पेयर्स ऑफ हार्ट होता है। अगला देखते हैं ऑर्थोपोडा। यह लार्जेस्ट ग्रुप ऑफ एनिमल्स है, यानी जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ। यह आपको ध्यान में रखना है क्योंकि इससे बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है कि लार्जेस्ट ग्रुप ऑफ एनिमल्स कौन सा है, तो वह होगा आर्थ्रोपोडा। इनके जीव बायलेटरली सिमेट्रिकल होते हैं, साथ ही सेगमेंटेड यानी खंड युक्त होते हैं। इनमें ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाता है और इनमें ज्वाइंटेड लेग यानी जुड़े हुए पैर पाए जाते हैं। इनके एग्जाम्पल हो जाएंगे प्रॉन्स यानी झींग, बटरफ्लाइज यानी तितली, हाउस फ्लाई यानी मक्खी, स्पाइडर यानी मकड़ी, स्कॉर्पियंस यानी बिच्छू, क्रैब्स यानी केकड़े। आपको एग्जाम्पल ध्यान में रखने हैं। अगला है Mollusca. इनके जीव भी बायलेटरल सिमेट्री होते हैं। इनमें ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाता है यानी खुली संवहनी। साथ ही किडनी यानी गुर्दे जैसा एक ऑर्गन पाया जाता है जिससे कि एक्सक्रीशन यानी उत्सर्जन होता है। इनके फुट यानी पैर मूविंग यानी मूव करने के काम में आते हैं। इनके एग्जाम्पल हो जाएंगे पीला यानी घोंघा, ऑक्टोपस, यूनियो, काइटोन ईटीसी। इनके कुछ एग्जाम्पल को स्पेशल नाम दिया गया है जो कि आपको ध्यान में रखना है, जैसे कि डोरिस, इसको सी लेमन यानी समुद्री नींबू कहा जाता है। ऑक्टोपस, इसको डेविल फिश कहा जाता है। सीपिया, इसको कटल फिश कहा जाता है। एप्लीसिया, जिसे कि समुद्री खरगोश कहा जाता है। आगे है Echinodermata. इन जंतुओं की त्वचा कांटों से आच्छादित होती है, यानी कि इनके आउटर स्किन कांटों जैसा होता है। ये समुद्री जंतु होते हैं। इनके कंकाल एवं कांटे कैल्शियम कार्बोनेट के बने होते हैं। इसके एग्जाम्पल होंगे एंटेडन, जिसे पंख तारा यानी फीटर स्टार कहा जाता है। हेलोथूरिया, इसे सी कुकुम्बर यानी समुद्री खीरा कहा जाता है। इकाइनोस, इसे सी आर्चिन यानी समुद्री आर्चिन कहा जाता है।
अस्टेरियस, इसे स्टार फिश यानी तारा मछली कहा जाता है। अगला है प्रोटोकोर्डेटा, बायलेटरली सिमेट्रिकल होते हैं। इनके बैक साइड में long rod like support structure पाया जाता है जिसे नोटोकोड कहा जाता है। ये समुद्री जंतु हैं। इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे हार्डमेनिया, एम्फिओकस, ब्लेलेना ग्लोसस। अगला है Vertebrata, इसमें वर्टिब्रल कॉलम पाया जाता है। इसको हिंदी में कशेरुकी कहते हैं। Vertebrata ग्रुप को फाइव क्लासेस में डिवाइडेड किया जाता है। तो इन पांचों के बारे में हम अगले वीडियो में देखेंगे। यह group exam point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें हम पीसेस यानी मत्स्य, एम्फीबियन, रेप्टेलिया, एव्स यानी पंछी, मेमेलिया यानी स्तनपायी के बारे में देखेंगे। इससे एग्जाम में काफ़ी प्रश्न पूछे जाते हैं। साथ ही अगले वीडियो में हम कुछ एक्सेप्शन केस को देखेंगे जो कि लगता है कि ये ग्रुप में होगा पर होता नहीं है। तो उन सारे एग्जाम्पल को हम ध्यान से देखेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।